Hello everyone, myself Kamlesh Chaudhary, team physics CLC Sikar. आज हम MINOR Test Series NEET 2022 में जो माइनर 8 है, जिसके टॉपिक्स है अपने फिजिक्स में kinetic theory of gases, thermodynamics और कैलोरीमेट्री, उसका पेपर डिस्कस करने जा रहे हैं, जिसमें फर्स्ट जो क्वेश्चन है वहाँ से स्टार्ट करते हैं। पहले क्वेश्चन में बोल रखा है कि एक रिजिड टैंक है जिसके अंदर 35 केजी ऑफ नाइट्रोजन है जो 6 एटमॉस्फेरिक प्रेशर पे है और sufficient quantity of oxygen supply करनी है ताकि प्रेशर जो है वो 9 एटमॉस्फेरिक प्रेशर हो जाए। पहले 6 था, अब 9 हो जाना चाहिए। टेम्परेचर सेम रखा हुआ है, टेम्परेचर सेम रखा हुआ है तो प्रेशर जो है वो हम कुछ इस तरह से बोल सकते हैं कि पहले का कुछ प्रेशर P1 था, ये गैस 1 की वजह से प्रेशर P1 है और गैस 2 की वजह से प्रेशर P2 है और टोटल मिला के pressure P, Dalton's law of partial pressure के हिसाब से बोल सकते हैं। तो यहाँ पर प्रेशर पहले की वजह से 6 ATM और दूसरे की वजह से कुछ P2 और ये मिला के प्रेशर हो गया 9 ATM के बराबर। कुछ इस तरह से सेम टेम्परेचर है, सेम वॉल्यूम है, तो इसका मतलब ऑक्सीजन की वजह से प्रेशर कितना आना चाहिए, 3 एटमॉस्फेरिक प्रेशर के बराबर, 3 एटमॉस्फेरिक प्रेशर। अब टेम्परेचर सेम रखा हुआ है, वॉल्यूम वही है, तो P1 by P2 equals to nRT by V। N number of moles बताएगा, नंबर ऑफ मोल्स लिख सकते हैं mass upon molar mass 1 का divide by mass upon molar mass second का, nRT by volume बाकी सब सेम है, केवल नंबर ऑफ मोल्स डिफरेंट थे। तो यहां से मोलर मास और मास का रेशियो आ जाएगा, पहले वाले का प्रेशर है 6, दूसरे वाले का है 3, और मासेस का रेशियो पहले वाले का मास दे रखा है 35 और उसका मोलर मास नाइट्रोजन है, मोलर मास है 28, दूसरे का मास कैलकुलेट करना है M2, molar mass है ऑक्सीजन गैस का 32, यहां से 2 टाइम्स 16 14 और ये 8 7 और 4 और ये 5 टाइम्स, तो ये आ जाएगा 20, ये वैल्यू ऊपर आ गई 20 divide by M2 equals to 1, या इस तरह से लिख दो। फाइनली ये रह गया M2 उधर चला गया, तो M2 equals to twenty KG के बराबर। केजी में चल रहा था यूनिट, तो ये भी केजी के अंदर आ जाएगा। तो 20 केजी जो है वो यहाँ पे रिक्वायर्ड है, आंसर इसका हो जाएगा थर्ड। नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन में टेम्परेचर किसी गैस का डबल किया हुआ है, पहले बोल रखा है एब्सोल्यूट स्केल में डबल करें और दूसरा बोल रखा है सेंटीग्रेड स्केल स्केल में डबल करें, तो RMS velocity, mean square velocity में क्या चेंज आएगा वो। तो जब हम आरएमएस वेलोसिटी लिखते हैं तो root three R T, temperature kelvin में होता है divide by molar mass. Temperature अगर केल्विन में डबल किया हुआ है तो इसका मतलब वेलोसिटी यहां पे डबल आ जाएगा, वेलोसिटी रूट टू टाइम्स हो जाएगी केल्विन में। तो केल्विन में अगर टेम्परेचर डबल किया तब तो V R M S dash जो हो जाएगा वो रूट टू टाइम्स पहले का वी आर एम एस हो जाएगा। लेकिन अगर टेम्परेचर डिग्री सेल्सियस में इंक्रीज किया है तो इसको अगर डिग्री सेल्सियस में लिखना चाहें V R M S equals to root three R T, temperature degree Celsius में लिख रहा हूं तो डिग्री सेल्सियस में टेम्परेचर प्लस टू सेवेंटी थ्री, यही हुआ केल्विन में, लिखना तो केल्विन में था, डिवाइड बाय मोलर मास। अब यहां पर अगर मैं इस टेम्परेचर को डबल करूंगा तो ओवरऑल जो वैल्यू है वो डबल भी नहीं हुई है, मतलब थोड़ा सा ही चेंज हुआ है, बहुत ज्यादा चेंज नहीं हुआ। जैसे टेम्परेचर एग्जांपल के लिए ले लेते हैं, पहले टेम्परेचर कुछ था 20 डिग्री सेल्सियस, जो केल्विन में था इतना 293, फिर जैसे 20 डिग्री सेल्सियस से डबल कर दिया 40 डिग्री सेल्सियस, तो अब टेम्परेचर कितना हो गया, ये हो जाएगा 313 केल्विन। तो जो टेम्परेचर केल्विन में जो लिख रहे हैं यहाँ पे, ये टोटल टेम्परेचर वो केल्विन में डबल नहीं हुआ है, कम ही चेंज हुआ है, डबल से कम है। तो इधर चेंज डबल से कम हुआ तो इधर जो चेंज आया वो रूट टू से कम होगा इस वाले सिचुएशन में। इसलिए हम बोल सकते हैं कि पहली सिचुएशन में रूट टू टाइम्स होगा जब केल्विन में है, डिग्री सेल्सियस में डबल करेंगे तो वो रूट टू टाइम्स नहीं आएगा, उससे कम आएगा। तो फर्स्ट कंडीशन में एब्सोल्यूट स्केल में जो चेंज किया है उसमें आरएमएस वेलोसिटी की वैल्यू ज्यादा चेंज होगी। थर्ड क्वेश्चन पे चलते हैं। थर्ड क्वेश्चन में एक कंटेनर एक्स है जिसका वॉल्यूम डबल है वाई के कंपैरिजन में, तो कंटेनर एक्स का जो वॉल्यूम है वो डबल है वाई के कंपैरिजन में। फिर बोल रखा है कि दोनों के अंदर दोनों को ट्यूब से कनेक्ट कर दिया और दोनों में सेम अमाउंट सेम गैस है, टेम्परेचर एक्स का है 200, वाई का है 400, मतलब इसका टेम्परेचर अगर एक्स का कुछ 200 है तो इसका 400 डबल बोल सकता हूँ, इसको डबल करूँ ये इसके बराबर है। तो ये बोल रखा है कि मास किस रेशियो में होगा, तो देखें ideal gas equation PV equals to nRT से नंबर ऑफ मोल को लिख दिया मैंने mass upon molar mass, amount of gas तो सेम है, तो यहां से मैं बोल सकता हूं कि जो मास है बाकी सब सेम है, चेंज किसमें किया हुआ है, वॉल्यूम और टेम्परेचर में। तो वॉल्यूम और टेम्परेचर से रिलेट कर दो तो वॉल्यूम के प्रोपोर्शनल टेम्परेचर के इनवर्सली प्रोपोर्शनल, तो M X by M Y volume का रेशियो आएगा डायरेक्टली प्रोपोर्शनल, तो M X V X by V Y twice आ जाएगा वॉल्यूम का रेशियो। टेम्परेचर का ratio temperature of X divide by temperature of Y one by two आएगा, वो वन बाई टू।
ठीक है, तो वॉल्यूम के डायरेक्टली प्रोपोर्शनल, वॉल्यूम डबल है वाई का, सॉरी एक्स का, और टेम्परेचर जो है वो वाई का डबल है, इसलिए वन बाई टू आ गया। तो इसलिए यहाँ से रेशियो आ गया ये फोर टाइम्स। तो मास ऑफ एक्स गिवन है तो मास ऑफ वाई जो आ जाएगा वो आ जाएगा mass of x by four, ठीक है, इसलिए मास ऑफ वाई जो है बाई फोर होगा, क्योंकि एक तो वॉल्यूम डबल होने की वजह से नंबर ऑफ मोल्स हाफ है उसके कंपैरिजन में, मतलब इसके नंबर ऑफ मोल्स डबल है, इसके हाफ है। फिर टेम्परेचर के भी इनवर्सली प्रोपोर्शनल है, इसलिए टेम्परेचर डबल होने की वजह से एक और टू वाला टर्म आ रहा है। नेक्स्ट क्वेश्चन, थर्ड के बाद fourth, average translational kinetic energy rotational diatomic में क्या रेशियो होगा? तो ट्रांसलेशनल काइनेटिक एनर्जी डायटोमिक में three by two N R T translational, rotational kinetic energy जो होगी वो रोटेशनल आ जाती है डायटोमिक में डिग्री ऑफ फ्रीडम टू रोटेशनल के करस्पॉन्डिंग, तो two by two F by two N R T. तो यहां से इनका रेशियो निकालेंगे तो रेशियो दिख रहा है थ्री बाई टू के रेशियो में, तो इनकी काइनेटिक एनर्जीज का रेशियो जो है वो थ्री रेशियो टू है, ठीक है, काइनेटिक एनर्जी और ट्रांसलेशनल और रोटेशनल के बीच में। Next question, question number five, five के अंदर कौन सा जो है वो काइनेटिक थ्योरी ऑफ गैसेस के जो पोस्टुलेट्स है उनके अकॉर्डिंग नहीं है वो बताना है। तो gas molecules are of small size, वो हम कंसीडर करते हैं कि स्मॉल साइज के पार्टिकल जो है वो गैस पार्टिकल्स है और उनका रैंडम मोशन है। Gas molecules are always in motion with all possible velocities, तो गैस पार्टिकल्स की जो वेलोसिटी है वो सबकी डिफरेंट डिफरेंट है, वो हम ये रैंडम डिस्ट्रीब्यूशन बोलते हैं कुछ इस तरह से। There is no force between particles molecules, तो मॉलिक्यूल्स के बीच में फोर्स ऑफ इंटरेक्शन हम नेग्लिजिबल मानते हैं। और जितने भी कोलिजन है ऑल कोलिजन्स आर इनइलास्टिक, जबकि गलत है, जितने भी कोलिजन है वो हम इलास्टिक कंसीडर करते हैं, तो फोर्थ ऑप्शन जो है वो उसके अकॉर्डिंग नहीं है। और यही पूछा था कौन सा स्टेटमेंट गलत है, तो फोर्थ स्टेटमेंट गलत हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलें, क्वेश्चन नंबर सिक्स। सिक्स में आरएमएस स्पीड जो है वो नाइट्रोजन की बता रखी है रूम टेम्परेचर पे 500। पूछा हुआ है आरएमएस स्पीड जो है वो हाइड्रोजन की कितनी होगी सेम टेम्परेचर पे। तो आरएमएस स्पीड को जब हम कंपेयर कर रहे हैं तो वो है root three R T by molar mass. तो दोनों के अंदर डिफरेंस केवल मोलर मास का है, तो मोलर मास के रूट के इनवर्सली प्रोपोर्शनल। पहले मैं हाइड्रोजन के लिए, इसके लिए नाइट्रोजन के लिए लिख देता हूँ 500, तो नाइट्रोजन का मोलर मास 28। फिर मैं लिख रहा हूँ हाइड्रोजन के लिए आरएमएस वेलोसिटी, तो आरएम हाइड्रोजन का मोलर मास कितना हो गया 2, तो यहां से ये कैंसिल होके 40, तो हाइड्रोजन के अंदर जो वेलोसिटी आ जाएगी वो आ जाएगी 500 रूट फोर्टी, इतना मीटर पर सेकंड में।
अब एक तो ये कर सकते हैं कि इसका स्क्वायर कर दें और इधर ऑप्शंस में से स्क्वायर करके चेक कर लें, या इसका अगर रूट कैलकुलेट कर सकते हो तो इसका रूट की वैल्यू आती है 3.7 के अराउंड कुछ वैल्यू। मतलब 16 होता तब तो 4 आ जाता, 4 से थोड़ा सा कम है, लेकिन, अ, 3.7 के अराउंड वैल्यू ही है इसकी। तो 3.7 लेंगे तो ये वैल्यू आ गई, अ, 4, सॉरी 1 और 8 5 0 के अराउंड मीटर पर सेकेंड। तो लगभग 1850 मीटर पर सेकेंड इतनी वेलोसिटी आ रही है। तो ज़्यादा क्लोज यही है तो 1870, क्योंकि एग्जैक्ट वैल्यू लिखेंगे तो और क्लोज आएगा वैल्यू। तो यहाँ पर ये वेलोसिटी है 1870 मीटर पर सेकेंड आरएमएस वेलोसिटी हाइड्रोजन की। नेक्स्ट क्वेश्चन, टेम्परेचर एक आइडियल गैस का इंक्रीज किया 27 से 927, लेकिन ये डिग्री सेल्सियस में है, अगर हमें आरएमएस वेलोसिटी कंपेयर करनी है तो वो केल्विन में लिखना पड़ेगा। तो जो इनिशियल टेम्परेचर है वो 273 प्लस 27, तो वो है 300 केल्विन, और जो फाइनल टेम्परेचर है वो है 273 प्लस 927, ये है 1200 केल्विन। तो एक तरह से टेम्परेचर हमने 4 टाइम्स कर दिया, टेम्परेचर 4 टाइम्स कर दिया, आरएमएस वेलोसिटी में रूट टी आता है 3 R T by molar mass, तो रूट टी के प्रोपोर्शनल है ये। तो अगर टेम्परेचर 4 टाइम्स किया है, 4 टाइम्स कर दिया, तो आरएमएस वेलोसिटी कितनी हो जाएगी यहाँ पे 2 टाइम्स। तो रेशियो जो आ गया RMS 1 divide by RMS 2 equals to root T one पहले का डिवाइड बाई टी टू, दूसरा 4 टाइम्स है, वैल्यू लिख दोगे तो इसका मतलब बाद वाली वेलोसिटी पहले वाली वेलोसिटी की डबल, तो ट्वाइस हो जाएगी आरएमएस वेलोसिटी गैस पार्टिकल्स की। तो सेवंथ में फर्स्ट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन पे चले। नेक्स्ट क्वेश्चन में 0 डिग्री सेल्सियस पर आरएमएस वेलोसिटी किस गैस की मैक्सिमम होगी। अब टेम्परेचर सब में सेम ले लिया, फिर से RMS velocity 3 R T by molar mass, तो देखें सेम वैल्यूज है ऊपर वाले तो सभी के लिए, मोलर मास के इनवर्सली प्रोपोर्शनल, तो जिसका मोलर मास सबसे कम उसकी आरएमएस वेलोसिटी सबसे ज्यादा। अब मोलर मास इनमें सबसे कम हाइड्रोजन का ही है 2, बाकी का तो इससे ज्यादा ही है मोलर मास, तो हाइड्रोजन का मोलर मास सबसे कम, तो आरएमएस वेलोसिटी मैक्सिमम होगी इन सब में हाइड्रोजन के लिए। एट्थ का फर्स्ट। नेक्स्ट क्वेश्चन नाइन, नाइन में एक क्यूबिकल बॉक्स का वॉल्यूम दे रखा है वी, और एन मोल गैस के रैंडमली मूव कर रहे हैं इसके अंदर, और एम मास है, और we square जो है वो मीन स्क्वायर वेलोसिटी का एक्स कंपोनेंट है। एक्स कंपोनेंट है तो ये पूछा हुआ है वेलोसिटी, सॉरी प्रेशर कितना होगा। तो देखिए प्रेशर का टर्म और वीआरएमएस में जो रिलेशन था वो कुछ इस तरह से था, या तो वीआरएमएस की वैल्यू इस तरह से याद हो, VRMS equals to root three P by rho, ये इनका स्क्वायर कर दो तो ये आता है pressure P equals to one by three rho. Density को लिख सकता हूं मैं मास अपॉन वॉल्यूम, डेंसिटी को, और इनटू वीआरएमएस स्क्वायर, ये कंप्लीट वीआरएमएस था। और मास को लिख सकते हैं नंबर ऑफ मोल्स या number of gas particles, N molecules है, हर एक का मास एम है तो एन इंटू एम इसको मैं रिप्लेस कर सकता हूँ। मेन चीज है कि वीआरएमएस को एक्स कंपोनेंट से कैसे रिलेट करें, तो तीनों जो कंपोनेंट है, एक्स कंपोनेंट आरएमएस का, वाई कंपोनेंट आरएमएस का और जेड कंपोनेंट आरएमएस का, इनका स्क्वायर करके ऐड करें तो ये टोटल वीआरएमएस बताता है। ठीक है, मतलब आरएमएस को कंपोनेंट्स के फॉर्म में लिख दिया। अब तीनों कंपोनेंट जो है वो लगभग इक्वल से ही है, तो तीनों कंपोनेंट इक्वल है तो मैं इसको बोल सकता हूँ थ्री टाइम्स एक्स में VRMS equals to VRMS total square. तो वीआरएमएस को क्या लिख सकता हूं मैं, वन बाई थ्री या थ्री we square यहाँ पे। तो अगर मैं इसको थ्री we square लिखूंगा तो थ्री कैंसिल हो जाएगा, तो ये वैल्यू आ गई प्रेशर की, थ्री कैंसिल हुआ, mass upon volume into V square, इतना प्रेशर हो जाएगा। तो ये प्रेशर की वैल्यू हो गई सेकंड नाइन्थ में। नेक्स्ट क्वेश्चन टेंथ, टेंथ के अंदर गैस जो है वो प्रेशर एग्जर्ट कर रही है कंटेनर के अंदर, तो किस वजह से प्रेशर लगा रही है वो प्रेशर की बात करनी है। तो पहले ऑप्शन में बोल रखा है collision with each other and exchange momentum, तो एक दूसरे से कोलाइड होंगे गैस पार्टिकल्स, मोमेंटम जो है वो भी ट्रांसफर करेंगे। तो लेकिन क्या है, एक दूसरे से जो कोलिजन हुआ उसकी वजह से वॉल पे प्रेशर नहीं लग रहा है। वॉल पे प्रेशर का तो कॉज क्या है, ये पार्टिकल गैस पार्टिकल आके कोलाइड होंगे वॉल से और रिफ्लेक्ट होंगे, तो इनके मोमेंटम में चेंज होगा या मोमेंटम ट्रांसफर करेंगे, उसकी वजह से प्रेशर लगा रहे हैं। क्योंकि हम यही लिखते हैं मोमेंटम में चेंज लिखते हैं, मोमेंटम में चेंज अपॉन टाइम करते हैं, फोर्स कैलकुलेट करते हैं, फोर्स अपॉन एरिया करके फिर प्रेशर कैलकुलेट करते हैं। इस तरह का रिजल्ट रहता है। सेकंड में बोल रखा है collision with wall of the container and transfer energy to the wall, तो एनर्जी नहीं ट्रांसफर कर रहे, वो जिस वेलोसिटी से आ रहे हैं उसी से वापस रिफ्लेक्ट हो जाता है, इलास्टिक कोलिजन हम बोलते हैं। Collision with wall and transfer momentum to the wall of the container, तो ये हो गया, ट्रांसफर कर रहा है momentum, accelerated towards the wall, तो एक्सेलरेटेड नहीं है, मोमेंटम ट्रांसफर किया है, इसकी वजह से वो फोर्स या प्रेशर लगा रहे होते हैं। तो टेंथ का थर्ड हो जाएगा। नेक्स्ट इलेवन, क्वेश्चन नंबर 11 में rotational kinetic energy T temperature पे 1 मोल डायटोमिक की कितनी होगी। तो रोटेशनल काइनेटिक एनर्जी में हम बोल सकते हैं rotational degree of freedom by two N R T, ये काइनेटिक एनर्जी आ जाएगी रोटेशनल। तो डिग्री ऑफ फ्रीडम कितना है, डायटोमिक है 2, नंबर ऑफ मोल्स दे रखे हैं इसमें 1 आर टी, तो यहां से ये वैल्यू आ गई आर टी के बराबर, मतलब रोटेशनल एनर्जी जो है वो आर टी के बराबर यहाँ पे रहेगी। ठीक, तो इलेवेंथ में फर्स्ट। इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 12। क्वेश्चन नंबर 12 में बोल रखा है कि N molecules of an ideal gas close किए हुए हैं क्यूबिकल बॉक्स में, टेम्परेचर टी पे, प्रेशर पी है। अब नंबर ऑफ मोल्स जो है वो ट्रिपल कर दिए, पहले नंबर ऑफ मोल्स कुछ एन थे, अब नए नंबर ऑफ मोल्स जो है वो 3 टाइम्स है पहले नंबर ऑफ मोल्स के, और नया टेम्परेचर कुछ टी वन हो गया, प्रेशर पी वन हो गया या पी डैश हो गया, तो ये बताना है। और टोटल एनर्जी जो है वो अनचेंज्ड है, तो बताना है कि प्रेशर और टेम्परेचर किस तरह से रिलेटेड है। टोटल एनर्जी लिखो पहले, तो टोटल एनर्जी हम बोल सकते हैं F by two N R T. अभी बोल रखा है कि टोटल एनर्जी जितनी पहले थी उतनी बाद में, तो गैस तो वही है, डिग्री ऑफ फ्रीडम तो वही रहेंगे, नंबर ऑफ मोल्स चेंज हो गए, एन से थ्री एन हो गए, टेम्परेचर कुछ चेंज हो गया टी डैश। कंपेयर करोगे बाकी सारी वैल्यूज कैंसिल हो जाएगी, तो टी डैश आ गया टी बाई थ्री, तो टेम्परेचर 1/3 हो गया। अब प्रेशर, प्रेशर के लिख दो P V equals to N R T, या पहले का P V by N R T, बाद का प्रेशर, बाद में प्रेशर चेंज हो गया, कंटेनर वही है, नंबर ऑफ मोल्स 3 टाइम्स हो गए, आर वही है, टेम्परेचर टी बाई थ्री हो गया, तो पहले का पीवी बाई एनआरटी, बाद या आर बोल सकते हो, आर कंपेयर किया हुआ है। तो यहां से वॉल्यूम टर्म कैंसिल हो गया, एनआरटी टर्म कैंसिल हो गया, 3 भी कैंसिल हो गया, it means pressure जो है वो बाद में उतने का उतना ही है। तो प्रेशर सेम है, टेम्परेचर 1/3 इसके अंदर हो जाएगा, तो फोर्थ ऑप्शन इसमें करेक्ट हो जाएगा अपना। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 13, 13 में 8 ग्राम ऑक्सीजन है, 14 ग्राम नाइट्रोजन है, 22 ग्राम कार्बन डाइऑक्साइड है, और एक कंटेनर में 10 लीटर कैपेसिटी वाले के अंदर 27 डिग्री सेल्सियस पर है। तो प्रेशर कितना एग्जर्ट करेगा मिक्सचर जो है वो एटमॉस्फेरिक प्रेशर से कंपेयर करना है, एटमॉस्फेरिक प्रेशर के कितने टाइम से। तो देखो सीधा सीधा लिखेंगे pressure P V equals to N R T, ideal gas equation लगाया, प्रेशर कैलकुलेट करना है, number of moles, oxygen 8 gram है, मोलर मास है 32, एक मोल का मास 32 ग्राम होता है और ये 8 ग्राम है, मतलब हाफ का भी हाफ है, तो ये 1/4 मोल हो गया, तो 1/4 मोल ऑक्सीजन प्लस नाइट्रोजन का मोलर मास है 32, सॉरी 28, और उसका ये डबल हाफ दे रखा है 14 ग्राम, तो इसके नंबर ऑफ मोल्स हो गए हाफ।
CO2 का मोलर मास 44, ये 22 ग्राम है, तो आधा मास है तो आधा नंबर ऑफ मोल्स हो गए, ये नंबर ऑफ मोल्स हो गए। आर की वैल्यू 8.314 या कैलकुलेशन के अकॉर्डिंग 25/3 ले लो। टेम्परेचर जो है वो 27 डिग्री सेल्सियस, केल्विन में लिखोगे तो 300 आ गया। बाय वॉल्यूम, वॉल्यूम दे रखा है यहाँ पे 10 लीटर और 1 लीटर इक्वल्स टू टेन power minus three metre cube, तो ten power minus three metre cube. तो ये पूरा हमने ऐसा ही यूनिट में लिख दिया है। तो जो प्रेशर आएगा वो पास्कल के अंदर आ रहा होगा, तो प्रेशर की वैल्यू यहाँ से आ जाएगी 1 plus one by four, five by four N two twenty five, three से कैंसिल हो गया 100, और ये टेन पावर माइनस टू और आया 1000 हो गया। तो प्रेशर की वैल्यू हो गई 125/4 इंटू टेन पावर फोर, एक और ले आओ 5, ये बोल दो। तो प्रेशर की वैल्यू है 3.125, कुछ इस तरह से वैल्यू आ जाएगी, इंटू टेन पावर फाइव। और एटमॉस्फेरिक प्रेशर कितना, लगभग टेन पावर फाइव पास्कल के बराबर, तो टेन पावर फाइव पास्कल का लगभग 3 टाइम्स है, तो प्रेशर जो है वो 3 टाइम्स एटमॉस्फेरिक प्रेशर के बराबर है। ठीक है, तो 3 टाइम्स एटमॉस्फेरिक प्रेशर के बराबर होगा। 13 के बाद नेक्स्ट क्वेश्चन 14, 14 में बोल रखा है कि रियल गैस आइडियल की तरह बिहेव कब करती है। तो ये सीधा सीधा थ्योरेटिकल पार्ट है अपना कि जब भी हाई टेम्परेचर लो प्रेशर होगा तो हाई टेम्परेचर लो प्रेशर पे real gas as a ideal gas behave कर रही होती है। तो कंडीशन ही है इसके लिए high pressure, sorry high temperature low pressure. Next question number 15, 15 में क्या है कि एक आइडियल गैस में पीटी इक्वल्स टू कांस्टेंट बोल रखा है, तो प्रेशर और वॉल्यूम में रिलेशन किस तरह का होगा। तो देखें प्रेशर और वॉल्यूम में चाहिए तो टेम्परेचर को रिप्लेस कर दो, एन सॉरी टेम्परेचर को रिप्लेस, रिप्लेस कर दिया पीवी बाई एन आर से, इक्वल्स टू कांस्टेंट। हमें प्रेशर और वॉल्यूम में रिलेशन दिखना चाहिए यहाँ पे, तो ये दिख रहा है पी स्क्वायर इंटू we और एन आर कांस्टेंट, तो ये पूरा एक कांस्टेंट हो गया। तो क्या दिख रहा है, प्रेशर अगर बढ़ाएंगे तो वॉल्यूम कम होगा, या वॉल्यूम बढ़ा रहे होंगे तो प्रेशर कम होगा, क्योंकि स्क्वायर है जो है वो इनवर्सली प्रोपोर्शनल है। तो इनवर्सली प्रोपोर्शनल का रिलेशन देखना चाहिए। इसमें क्या हो रहा है, इंक्रीज हो रहा है, इसमें क्या हो रहा है, डिक्रीज तो हो रहा है, लेकिन ये हाइपरबोलिक नहीं है। हाँ, जबकि ये रिलेशन किस तरह का दिख रहा है, हाइपरबोलिक टाइप का रिलेशन दिख रहा है। ये इंक्रीज हो रहा है, ये हाइपरबोलिक टाइप का रिलेशन अपने पास आ गया। ठीक है, तो इसका थर्ड हो जाएगा। 15 के बाद 16, 16 में एक आइडियल गैस का मास m है, कांस्टेंट प्रेशर है P, और वो ग्राफ जो है कांस्टेंट प्रेशर पे volume versus temperature graph B से डिनोट किया हुआ है। तो इनिशियली ये ग्राफ है इसका। अब क्या किया, सेम आइडियल गैस में मास डबल कर दिया और प्रेशर भी डबल कर दिया, तो जो स्ट्रेट लाइन आएगी सेम पहले वाली कंडीशन में ही वॉल्यूम और टेम्परेचर के साथ, तो वो किस तरह की आएगी। तो यहाँ पे देखें PV equals to nRT में स्लोप देखें अगर, तो V by T को मैं स्लोप कंसीडर कर सकता हूँ, स्ट्रेट लाइन है इसलिए, तो V by T की वैल्यू है N। हाँ, यहाँ पे ये डिग्री सेल्सियस स्केल में है, इसलिए ये पॉइंट यहाँ कुछ एग्जिस्ट कर रहा है 273 माइनस 273 डिग्री सेल्सियस, इस तरह से कुछ बोल सकते हैं। तो मैं केल्विन में ही कंपेयर कर रहा हूं इसको एक बार। तो V by T equals to N, N को मैं बोल दूं mass upon molar mass, R by pressure P। तो स्लोप कुछ इस तरह से डिपेंड कर रहा है। सेकंड केस में क्या चेंज किया, मास को डबल कर दिया, 2m हो गया, प्रेशर को भी डबल कर दिया, 2p हो गया, लेकिन ये वैल्यू कैंसिल हो गई आपस में। तो अगर इसको यहां पे डबल किया, यहां पे डबल किया, तो स्लोप जो है वो सेम है, ठीक है, पहले वाले के बराबर। तो स्लो स्लोप अगर सेम आ रहा है तो इसलिए इसका मतलब अभी भी जो ग्राफ होगा वो सेम बी ही होगा। तो ऑप्शन हो जाएगा अपना इसके अकॉर्डिंग थर्ड। 16 के बाद नेक्स्ट क्वेश्चन 17। 17 में एक गैस जो है उसको एक्सपेंड किया है स्टेज ए से बी तक, ए से बी तक ले जा रहे हैं, लेकिन डिफरेंट डिफरेंट पाथ है, फर्स्ट सेकंड थर्ड, जिसमें टी वी ग्राफ दे रखा है और इसमें W1 W2 W3 compare करना है कि वर्क किस तरह से होगा। तो अगर ये पीवी ग्राफ होता तो पीवी ग्राफ का जो एरिया है वो वर्क बता देता, एरिया से कंपेयर कर लेते, इसके एरिया से नहीं कंपेयर कर पाएंगे अपन। तो ट्राई करते हैं एक बार इसका पीवी ग्राफ बनाने का। यहां पर एक तो ये देख लें कि ए और बी जो है वो एक स्ट्रेट लाइन ओरिजिन से पास होती हुई है, तो ए बी जो स्ट्रेट लाइन है उसके बारे में बात करें, सेकंड वाला पॉइंट। तो इसका मतलब स्ट्रेट लाइन है तो टी प्रोपोर्शनल टू we है। तो ये कब पॉसिबल है, जब प्रेशर जो है वो कांस्टेंट हो। इसका मतलब ए और बी में प्रेशर सेम है, तो ए और बी पॉइंट एक ही लाइन पे लाई करेंगे, लेकिन वॉल्यूम क्या है, बढ़ा हुआ है, तो ए पॉइंट यहां कहीं बोलते हैं, बी पॉइंट यहां बोल सकते हैं, ऐसी सिचुएशन है। सेकंड वाले में जो प्रेशर कांस्टेंट है तो ये तो सेकंड वाला ग्राफ हो गया, पीवी ग्राफ। फर्स्ट वाले में पहले वॉल्यूम कांस्टेंट है, पीवी इक्वल्स टू एनआरटी से यूज करो, उसी से कंपेयर करके देखें। वॉल्यूम कांस्टेंट पे टेम्परेचर बढ़ा दिया, वॉल्यूम कांस्टेंट है और टेम्परेचर जो है वो इसका इंक्रीज कर दिया, तो इसका मतलब ये होगा कि वॉल्यूम कांस्टेंट तो प्रेशर भी इंक्रीज हुआ, प्रेशर पहले इंक्रीज कर दिया इसका वॉल्यूम कांस्टेंट रखते हुए।
अब प्रेशर इंक्रीज करने के बाद फिर क्या किया हुआ है, टेम्परेचर कांस्टेंट है और वॉल्यूम इंक्रीज कर दिया, तो कांस्टेंट टेम्परेचर में पीवी ग्राफ हाइपरबोलिक, इस तरह का ग्राफ आ गया। तो फर्स्ट के अंदर ये वाला ग्राफ है, तो फर्स्ट ग्राफ ये पाथ ये, सेकंड वाला पाथ ये है। थर्ड वाले पाथ को देखें तो थर्ड वाले में पहले टेम्परेचर कांस्टेंट है, वॉल्यूम इंक्रीज किया तो ये हो गया आइसोथर्मल ग्राफ। फिर उसके बाद थ्री से बी तक जब जा रहे हैं तो वॉल्यूम कांस्टेंट है, टेम्परेचर बढ़ाया, टेम्परेचर बढ़ाया तो फिर से प्रेशर बढ़ेगा और इस वाली स्टेज पे पहुंच जाएंगे। तो इन तीनों को अगर कंपेयर करें एरिया से तो देखेंगे तो ये जो थर्ड वाला पाथ है, थर्ड वाले ग्राफ में नीचे वाला जो एरिया आएगा वो सबसे कम, सेकंड वाले में उससे ज्यादा, फर्स्ट वाले में सबसे ज्यादा एरिया आ रहा है। तो फर्स्ट में वर्क सबसे ज्यादा है, सेकंड में उससे कम है, थर्ड में सबसे कम है। तो 17 में फर्स्ट ऑप्शन हो रहा है अपना। नेक्स्ट 18 क्वेश्चन पे चले। 18 के अंदर हमें एक पीटी ग्राफ दे रखा है और इसके अंदर पूछा हुआ है प्रेशर टेम्परेचर ग्राफ दे रखा है, तो इसमें पूछा हुआ है कि किस वाले प्रोसेस में वर्क की वैल्यू पॉजिटिव है नेगेटिव है, इस तरह से पूछा हुआ है। तो जरा देखते हैं। जो ए से बी है, ए से बी प्रोसेस के टाइम पर टेम्परेचर कांस्टेंट है, तो अगर टेम्परेचर कांस्टेंट है तो जो वर्क आएगा वो हम बोलेंगे N R T, temperature constant isothermal, N R T L N V two by V one, या प्रेशर लिख रहे हो तो P one by P two. P one कम है पी टू ज्यादा है, तो ये ओवरऑल वैल्यू क्या आएगी, नेगेटिव। नेगेटिव आने का मतलब वर्क यहाँ पे नेगेटिव है, तो फर्स्ट ऑप्शन अपना गलत हो गया। During the process C D work done by the gas is negative, C D में, सी डी इसी का रिवर्स है, तो सी डी में इसका उल्टा आएगा, सी डी के अंदर पॉजिटिव आएगा, जबकि इसने नेगेटिव बोल रखा है, ये गलत है। थर्ड में बोल रखा है during the process B C internal energy of the gas is increase. B से सी के टाइम पर, तो बी से सी तक के टाइम पर टेम्परेचर इंक्रीज कर रहा है, इंटरनल एनर्जी हम बोलेंगे एफ बाई टू, या ये बोल सकते हो N C V delta T. तो अगर बी से सी तक टेम्परेचर इंक्रीज कर रहा है तो एन सी वी कुछ भी हो, टेम्परेचर राइज हुआ, इसलिए change in potential internal energy positive आएगा, इंक्रीज हो जाएगी। तो अपना थर्ड ऑप्शन वो सही हो जाएगा। नेक्स्ट पे चलें, क्वेश्चन नंबर 19। 19 के अंदर वन मोल एक आइडियल गैस दे रखा है और सिलेंडर जो लगा रखा है पिस्टन उस पर वो फ्रिक्शनलेस है, टेम्परेचर है टी और प्रेशर जो है वो रखा हुआ है कांस्टेंट, वॉल्यूम डबल कर दिया इसका और आर गैस कांस्टेंट दे रखा है, तो वर्क डन दे रखा है कितना होगा इस वाले प्रोसेस में। तो अगर प्रेशर कांस्टेंट है तो वर्क क्या बोल सकते हैं, पी डेल्टा we.
तो आइसोबारिक प्रोसेस के अंदर वर्क पी डेल्टा वी के बराबर और डेल्टा वी बाद में वॉल्यूम टू we, पहले वी, पहले वाला वॉल्यूम मैंने वी कंसीडर कर रखा है इसलिए बाद वाला टू we लिख दिया, तो ये पीवी के बराबर है। पी पहले वाला ही प्रेशर, वी पहले वाला ही वॉल्यूम, तो जिसको एनआरटी बोल सकते हो। तो इसका मतलब यहां पे वर्क की वैल्यू एनआरटी के बराबर ही है। वन मोल था तो एन की वैल्यू वन, आरटी के बराबर वर्क हो गया, तो ये थर्ड हो जाएगा 19। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 20, 20 के अंदर एक पॉलीएटॉमिक गैस दे दी है जिसमें डिग्री ऑफ फ्रीडम 6 कंसीडर करना है और जो वर्क है वो 25 जूल है। एक्सपेंड किया हुआ है कांस्टेंट प्रेशर पे, तो हीट कितना देना पड़ेगा। तो देखें जो वर्क लिखते हैं जब प्रेशर कांस्टेंट है तो वो है पी डेल्टा वी, या जिसको हम ये भी बोल सकते हैं N R delta T. Pressure था कांस्टेंट इसलिए। फिर जो हीट सप्लाई करनी पड़ेगी कांस्टेंट प्रेशर पे वो होगी N C P delta T के बराबर। सीपी की वैल्यू बोल सकते हैं degree of freedom plus two by two into R, तो इसको लिख दिया N degree of freedom six plus two eight divide by two into R delta T. अब जो एन आर डेल्टा टी है उसकी वैल्यू क्वेश्चन में गिवन है 25 जूल के बराबर, तो क्यू की वैल्यू ये हो गया four, four into twenty five, hundred joule अपना वर्क यहां पे आ जाएगा। तो इसमें 100 जूल हो गया फर्स्ट। नेक्स्ट क्वेश्चन में क्वेश्चन नंबर 21 में हमें पीटी ग्राफ दे रखा है, एक साइक्लिक प्रोसेस है एबीसी जिसके अंदर पीटी ग्राफ गिवन है, तो इसके करस्पॉन्डिंग पीवी ग्राफ कौन सा होगा वो देखना है, ठीक है। तो प्रोसेस देखते जाओ और उस प्रोसेस के अकॉर्डिंग ग्राफ ड्रॉ कर दो। तो पहला ए से बी वाला प्रोसेस देखते हैं। ए से बी प्रोसेस में प्रेशर कांस्टेंट रखा हुआ है, यही हुआ, प्रेशर कांस्टेंट रखा हुआ है, वॉल्यूम टेम्परेचर जो है वो डिक्रीज हो गया। टेम्परेचर डिक्रीज हुआ तो PV equals to N R T से, ये तो कांस्टेंट रखा हुआ है, टेम्परेचर डिक्रीज हुआ तो वॉल्यूम भी डिक्रीज हुआ, तो वॉल्यूम डिक्रीज होना चाहिए, प्रेशर कांस्टेंट होना चाहिए। प्रेशर तो कांस्टेंट, वॉल्यूम डिक्रीज होता हुआ, तो ए बी ग्राफ ये होगा, सही। बी से सी जा रहे हैं तो बी से सी जाने पर टेम्परेचर कांस्टेंट है, आइसोथर्मल प्रोसेस है। आइसोथर्मल में पीवी जो ग्राफ है वो ग्राफ हाइपरबॉलिक होगा, डिक्रीज होता जाएगा। प्रेशर डिक्रीज कर रहे हैं तो प्रेशर डिक्रीज होना चाहिए, वॉल्यूम इंक्रीज होगा। ये ग्राफ हो गया अपना बी से सी तक का, बी से सी तक का ग्राफ हो गया। सी से ए वाले प्रोसेस में स्ट्रेट लाइन है, प्रेशर टेम्परेचर जो ग्राफ है वो स्ट्रेट लाइन, मतलब वॉल्यूम जो है वो कांस्टेंट है, ओरिजिन से भी पास हो रहा था, तो कांस्टेंट वॉल्यूम पे इनिशियल कंडीशन पे पहुंच जाना है, तो इसको थोड़ा सा आगे रखो, कांस्टेंट वॉल्यूम पे इनिशियल कंडीशन पे पहुंच जाना है, तो ये हमारा पीवी ग्राफ हो जाएगा और इसके अकॉर्डिंग हो गया थर्ड ऑप्शन। नेक्स्ट पे चले, क्वेश्चन नंबर 22। 22 में एक वेसल में आइडियल मोनोटॉमिक गैस है और एक्सपेंड किया हुआ है कांस्टेंट प्रेशर पे, हीट क्यू गिवन है, वर्क कितना होगा। प्रेशर कांस्टेंट है तो वर्क की वैल्यू पी डेल्टा वी, या जिसको एन आर डेल्टा टी भी लिख सकते हैं टेम्परेचर के टर्म में। हीट को कंपेयर कर लो, हीट को हम लिख सकते हैं गैस है मोनोटॉमिक तो N C P delta T Q होगा, इसकी वैल्यू मोनोटॉमिक के लिए हो गई फाइव बाई टू आर, तो ये लिखा हुआ है five by two R, N भी था यहाँ पे, तो एन आर डेल्टा टी के बराबर, तो ये डब्ल्यू हो गया, तो five by two W equals to Q, W की वैल्यू पूछिए टू बाई फाइव क्यू के बराबर, तो डब्ल्यू आ जाएगा two by five Q. Twenty two के बाद ट्वेंटी थ्री, ट्वेंटी थ्री में फर्स्ट लॉ ऑफ थर्मोडायनेमिक्स बोल दिया delta U equals to delta Q plus delta W. अगर ध्यान हो तो हम जो यूज करते हैं फिजिक्स के अंदर फर्स्ट लॉ ऑफ थर्मोडायनेमिक्स, उसमें यूज करते हैं हीट सप्लाई की, वो डब्ल्यू प्लस डेल्टा यू के बराबर है, कुछ इस तरह से। लेकिन अगर केमिस्ट्री वाला रिजल्ट देखोगे तो उसमें डेल्टा यू डेल्टा डब्ल्यू के साथ है, सॉरी डेल्टा डब्ल्यू और क्यू एक साथ है और ये डेल्टा यू, तो वही लिखा हुआ है। और इसके अंदर जो डब्ल्यू है वो डब्ल्यू होता है work done on the gas या work done on the system, ये। और जब हम यहां लिखते हैं तो ये work done by the gas है, तो इसमें जो डब्ल्यू है वो work done on the system है। तो delta is always zero when no heat enters और लीव द गैस। तो जरूरी नहीं है कि अगर क्यू की वैल्यू जीरो है तो डब्ल्यू के करस्पॉन्डिंग आएगा डेल्टा यू का value. Second, delta U is a work done by the gas in the written level law. तो डेल्टा यू जो है work done by the gas नहीं है, work done on the gas है या ऑन द सिस्टम है। तो सेकंड भी गलत है, फर्स्ट भी गलत, सेकंड भी गलत। थर्ड में बोल रखा है कि delta U is zero when heat is supply and temperature is constant, सही है। डेल्टा यू की वैल्यू क्या है, internal energy N C V delta T. तो अगर हीट सप्लाई नहीं कर रहे हैं, सॉरी टेम्परेचर अगर कांस्टेंट है तो डेल्टा यू की वैल्यू जीरो होगी, ये सही है। फोर्थ बोल रखा है कि delta Q equals to minus delta U when the temperature increase very slowly. तो अगर टेम्परेचर इंक्रीज कर रहा है तो डेल्टा यू की वैल्यू होगी कुछ ना कुछ, और अगर मान लो डेल्टा यू की वैल्यू जीरो भी होती तब जाके ये रिलेशन बनता अपने पास, लेकिन स्लोली टेम्परेचर तो राइज हो ही रहा है, टेम्परेचर राइज हो रहा है तो ये जीरो नहीं है, तो ये रिलेशन तब आता जब ये जीरो होता, तो इसलिए ये ऑप्शन गलत हो गया अपना। तो 23 के बाद नेक्स्ट 24, 24 में हीट कितना रिक्वायर्ड है वो दे रखा है, वो पूछा हुआ है। टेम्परेचर 1 मोल एक आइडियल, अ, मोनोटॉमिक गैस है, 10 केल्विन टेम्परेचर राइज किया है तो उस टाइम पर 207 जूल हीट रिक्वायर्ड है, कांस्टेंट प्रेशर है, सेम गैस है, कांस्टेंट वॉल्यूम है, अब कितना रिक्वायर्ड होगा वो पूछा हुआ है। तो देखें हीट की वैल्यू हम लिख सकते हैं, प्रेशर कांस्टेंट है तो एनसीपी डेल्टा टी, हीट की वैल्यू हम लिख सकते हैं एनसीवी डेल्टा टी अगर वॉल्यूम कांस्टेंट है तो, बस इतना ही डिफरेंस है सीपी और सीवी के बराबर का। सेम टेम्परेचर राइज करना है, सेम अमाउंट है तो एन और डेल्टा टी तो सेम है, केवल सीपी और सीवी का रेशियो आएगा, और गैस है मोनोटॉमिक, मोनोटॉमिक तो मोनोटॉमिक में सीपी की value five by two R, इसकी value three by two R, तो बाकी तो कैंसिल हो जाएगा, ये रेशियो हो जाएगा। तो Q one by Q two का रेशियो है फाइव बाई थ्री के बराबर। पूछा हुआ है क्यू टू का वैल्यू है तो हो जाएगा three Q one by five, Q one की वैल्यू है 207 डिवाइड बाई 5, तो ये वैल्यू आ गया 21 6 डिवाइड बाई 5, तो ये आ जाएगा 1 2 4 2 जूल के बराबर, तो 124.2 जूल के बराबर। तो ये ऑप्शन फर्स्ट अपना हो रहा है 124 जूल के बराबर। नेक्स्ट 25, 25 में एक आइडियल सिस्टम है और उसको स्टेज ए से बी तक ले जा रहे हैं। ये वाला इनिशियल स्टेज है, ये फाइनल है। डिफरेंट डिफरेंट पाथ से ले जा रहे हैं। दे रखा है कि ए से सी होते हुए जा रहे हैं, ए से डी होते हुए जा रहे हैं, ए से सीधा बी जा रहे हैं, ए से एफ फिर बी जा रहे हैं। तो इनमें मिनिमम एनर्जी किस सिस्टम में रिक्वायर्ड है, किस वाली सिचुएशन में रिक्वायर्ड है। तो एनर्जी अगर हमें रिक्वायर्ड एनर्जी लिखनी है तो हम बोल सकते हैं फर्स्ट लॉ ऑफ थर्मोडायनेमिक्स से W plus delta U. अब डेल्टा यू तो स्टेट फंक्शन है, इनिशियल और फाइनल पे डिपेंड करेगा, तो वो तो कोई से भी पाथ से ले जाओ, ये तो सेम है या सेम बोल दो, तो डिपेंड किस पे कर गया, डब्ल्यू पे। और डब्ल्यू की वैल्यू पीवी ग्राफ में एरिया के बराबर बोल सकते हैं, तो सबसे कम एरिया इस वाली कंडीशन में है ए एफ बी, तो एरिया सबसे कम, वर्क सबसे कम, तो क्यू की वैल्यू सबसे कम आएगी। तो क्यू की वैल्यू सबसे कम आ रही है पाथ ए एफ बी के अंदर। नेक्स्ट 26, क्वेश्चन नंबर 26 में वर्क पूछा हुआ है पाथ बी सी के अकॉर्डिंग। तो बी से सी तक देखोगे तो वॉल्यूम कांस्टेंट है, और वॉल्यूम कांस्टेंट है तो वर्क तो जीरो ही आएगा इससे, तो वॉल्यूम में कोई चेंज नहीं किया इसलिए वर्क की वैल्यू जीरो 26 में। 27, 27 में एक आइडियल डायाटोमिक गैस को हीट कर रहे हैं कांस्टेंट प्रेशर पे, तो कितना फ्रैक्शन जो है वो इंटरनल एनर्जी के चेंज करने में लग गया। तो प्रेशर कांस्टेंट है, Q की वैल्यू तो हो गई N C P delta T. Internal energy में चेंज जो हो गया वो कोई सा भी प्रोसेस हो वो है N C P delta T. पूछा हुआ है कितना फ्रैक्शन डेल्टा यू में गया, तो रेशियो ले लो, Q by delta U, ये हो जाएगा CP, ये CV था सॉरी। तो गैस कौन सा है, डायाटोमिक, CP की वैल्यू है सेवन बाई टू are और CV की वैल्यू है फाइव बाई टू are. तो ये रेशियो आ गया सेवन बाई फाइव, उधर ले जाओगे तो Q, Q five by seven इतना डेल्टा यू होगा। तो इंटरनल एनर्जी में जो चेंज है वो फ्रैक्शन आ गया टोटल हीट का फाइव बाई सेवन। तो फाइव बाई सेवन फ्रैक्शन जो है वो इंटरनल एनर्जी के चेंज में निकल गया है। 27 के बाद 28, 28 में गैस को कंप्रेस किया, initial volume 10 metre cube, final volume 4 metre cube, constant pressure है उस पर किया हुआ है, और हीट जो दी है इसमें वो 100 जूल के बराबर दी है। अब वैसे प्रोसेस जो दिख रहा है इस तरह से दिख रहा है कि कांस्टेंट प्रेशर है, तो कांस्टेंट प्रेशर के अकॉर्डिंग कैलकुलेट करना चाहिए, फिर इंटरनल एनर्जी निकालना चाहिए, लेकिन हमें मोलर स्पेसिफिक हीट के बारे में कुछ नहीं दे रखा कि सीवी की वैल्यू कितनी है एट कांस्टेंट वॉल्यूम, क्योंकि गैस बताई होती मोनोटॉमिक है डायटोमिक है, तो हम क्या कर रहे हैं फर्स्ट लॉ यूज कर रहे हैं। फर्स्ट लॉ के according Q equals to W plus delta U, तो Q minus W ये डेल्टा U के बराबर हो जाएगा। तो 100 जूल हीट तो दी है, वर्क कितना हो गया, P pressure constant है तो P delta V लिख दूं, 50 डेल्टा V final 4 initial 10, ये ऐसा यूनिट में लिखा हुआ है newton per metre square metre cube. तो ये वैल्यू आ गई 6 300, लेकिन प्लस का हो गया माइनस था अंदर, तो ये डेल्टा यू की वैल्यू आ गई 400 जूल के बराबर, तो डेल्टा यू 400 जूल के बराबर। 28 के बाद 29, 29 में इंटरनल एनर्जी में चेंज एडियाबैटिक प्रोसेस 2 मोल गैस के अंदर माइनस हंड्रेड जूल का है, तो वर्क डन कितना हुआ, तो एडियाबैटिक प्रोसेस में क्यू की वैल्यू तो जीरो होती है और फर्स्ट लॉ से क्यू की value W plus delta U के बराबर, तो डेल्टा यू की वैल्यू बोल सकता हूं माइनस डब्ल्यू के बराबर, या डब्ल्यू की वैल्यू बोल सकते हैं minus delta U. Delta U दे रखा है माइनस हंड्रेड, ये माइनस हंड्रेड है तो हो गया टोटल प्लस हंड्रेड, तो वर्क डन इस प्रोसेस के अंदर हो गया 100 जूल के बराबर। फोर्थ, नेक्स्ट क्वेश्चन 30, थर्टी वाले क्वेश्चन में फोर कर्व दे रखे हैं, A B C D mention किया हुआ है इनमें, और जो गैस है उस गैस के लिए किसी अमाउंट के लिए तो कर्व कौन सा रिप्रेजेंट करेगा एडियाबैटिक और आइसोथर्मल में। तो एडियाबैटिक और आइसोथर्मल में डिफरेंस स्लोप का होता है। एडियाबैटिक आइसोथर्मल के अंदर तो स्लोप ये आएगा माइनस we by we, और एडियाबैटिक के अंदर जो स्लोप रहेगा वो आएगा minus gamma P by V के बराबर। तो स्लोप को कंपेयर करें, गामा की वैल्यू तो वन से ग्रेटर ही आएगी, इसलिए एडियाबैटिक का स्लोप नेगेटिव के अंदर ज्यादा होगा। इन दोनों का तो नेगेटिव है नहीं स्लोप, ये तो पॉजिटिव स्लोप वाले हैं, ऊपर जा रहे हैं, ये नेगेटिव है, और जिसमें ज्यादा नेगेटिव होगा वो हो गया एडियाबैटिक, और जो कम नेगेटिव है वो हो गया आइसोथर्मल। तो एडियाबैटिक रिप्रेजेंट कर रहा है, पहले एडियाबैटिक पूछा हुआ है ए और बाद में बी, तो ए एंड बी रेस्पेक्टिवली हो जाएंगे। नेक्स्ट थर्टी वन, थर्टी वन के अंदर एडियाबैटिक चेंज के टाइम पर आइडियल गैस में प्रेशर और डेंसिटी में रिलेशन क्या होगा। तो एडियाबैटिक प्रोसेस के अंदर बोल देते हैं हम पी वी की power gamma equals to constant है, या पी वन we one की power gamma P two V two की पावर गामा बराबर होगा। कंपेयर करना है डेंसिटी से, डेंसिटी को लिख सकते हो यहां पर वॉल्यूम में, तो वॉल्यूम के अंदर हमने डेंसिटी को लिख दिया, वॉल्यूम को मास अपॉन डेंसिटी, डी से डिनोट किया हुआ है। अब गैस तो वही है सेम, सॉरी जो मास है उसका टर्म आया एक तो, और डिवाइड बाय डेंसिटी। तो सेम मास अगर कंसीडर कर ले तो यहां पे रिलेशन कुछ इस तरह से दिख रहा है कि P one by P two equals to D one by D two की पावर गामा। तो ये रिलेशन कौन सा दिख रहा है अपना, कुछ रिलेशन थर्ड वाला हो गया क्या, इनको इधर ले लो अगर पावर में नहीं देख रहे हैं तो। पी वन डी वन की पावर माइनस गामा और पी टू डी टू की पावर माइनस गामा, ये रिलेशन हो जाएगा थर्ड। नेक्स्ट क्वेश्चन थर्टी टू, 32 के अंदर एक कार्नॉट इंजन जो है उसमें 27 डिग्री और 120 डिग्री सेल्सियस टेम्परेचर दे रखे हैं, एक सोर्स का होगा एक सिंक का होगा, और 800 जूल जो है वो हीट रिजर्वायर से एक साइकिल के अंदर रिसीव कर रहा है, तो वर्क कितना होगा टोटल वो पूछा हुआ है। तो जब हम एफिशिएंसी लिखते हैं कार्नॉट इंजन में तो हम लिखते हैं one minus temperature of sink upon temperature of source, और दूसरा इसको लिख सकते हैं डब्ल्यू बाई क्यू से, टोटल एक साइकिल में कितना वर्क हुआ और एक साइकिल में कितनी हीट दी है सिस्टम को। तो one minus T two, T two है ट्वेंटी सेवन लेकिन डिग्री सेल्सियस में टू सेवेंटी थ्री ऐड करोगे तो ये हो जाएगा थ्री हंड्रेड।
टी वन ये भी डिग्री सेल्सियस में है, 300 ऐड करोगे, सॉरी 273, तो 273 ऐड किया वो हो गया 234, 400 वो आ गया। और W की वैल्यू पूछी हुई है, Q की वैल्यू गिवन है 800 जूल, ठीक। तो यहाँ से ये वैल्यू 400 माइनस 300, 100 बाय 400 या 1 बाई 4 इंटू 800, ये W की वैल्यू कितना आ गया, 200 जूल के बराबर वर्क हो जाएगा। 32 के बाद 33, 33 में एक कार्नॉट इंजन जो है वो वर्क कर रहा है 300 केल्विन और 600 केल्विन के बीच में, और जो वर्क आउटपुट है वो 800 जूल है पर साइकिल। तो कितनी हीट सप्लाई करनी पड़ेगी इंजन को एक साइकिल के अंदर सोर्स में से, ये पूछा हुआ है। तो फिर से एफिशिएंसी लिख दें, 1 माइनस टी टू केल्विन में दे रखा है, divide by T one equals to work output divide by heat input, ये लिखेंगे। तो ये 600 माइनस 300 वही 300 by 600 equals to 800 by Q, और ये बाई टू आ गया तो Q की वैल्यू आ गई 1600 जूल के बराबर। तो 1600 जूल एक साइकिल के अंदर हीट सप्लाई करनी पड़ेगी यहाँ पे। 33 के बाद 34, 34 में एक कार्नॉट इंजन जो है वो सिंक का टेम्परेचर 300 है, एफिशिएंसी 40% है। तो कितना टेम्परेचर जो है वो चेंज करना पड़ेगा ताकि एफिशिएंसी, सोर्स का टेम्परेचर, तो एफिशिएंसी 60% हो जाए, एफिशिएंसी टू 60%, पहले 40 थी। तो 1 माइनस टी टू सिंक का डिवाइड बाय टी वन ये था, इक्वल्स टू एफिशिएंसी, लेकिन ये फ्रैक्शन में एफिशिएंसी है, परसेंटेज वाइज नहीं है, तो 40% मतलब 0.4 फ्रैक्शन में हो गया। इधर ले लिया 0.6 इक्वल्स टू 300 बाई टी, तो पहले का टेम्परेचर जो आ गया वो ये आ जाएगा 5 6 से 5 0 0 तो वैसे रह गए, 500 ही रह गया। तो पहले टेम्परेचर था 500 सोर्स का, अब टेम्परेचर कितना है तो एफिशिएंसी 0.6 करनी है, 1 माइनस सोर्स सिंक का टेम्परेचर वही है, सोर्स का टेम्परेचर कुछ चेंज हो गया, एफिशिएंसी 0.6, डिफरेंस लिया 0.4 इक्वल्स टू 300 बाई टी डैश, तो टी डैश की वैल्यू आ गई 3300 डिवाइड बाय 0.4, तो ये पहले 2 से 0.2 150 और पॉइंट और हटा दो 750 ये वैल्यू आ जाएगी। तो पहले टेम्परेचर 500 था, अब सेवन सेवन फिफ्टी हो गया, चेंज कितने का हो गया तो 250 का टेम्परेचर में चेंज किया, तो 250 चेंज करेंगे तब जाके एफिशिएंसी 60% हो जाएगी उसकी। 35, 35 में कुछ पार्टिकल्स है, तीन पार्टिकल, उनकी वेलोसिटी जो है वो टू you, ten you और इलेवन you है। हमें ऑप्शंस में आरएमएस और मीन वेलोसिटी को कंपेयर करने के लिए बोला हुआ है, तो कैलकुलेट करते हैं। आरएमएस वेलोसिटी का मतलब हो गया स्क्वायर, टू का स्क्वायर, टेन you का स्क्वायर प्लस इलेवन you का स्क्वायर, वेलोसिटीज का स्क्वायर, मीन और फिर रूट, ये आरएमएस हुआ। तो ये आ गया 121 प्लस 4 125 और 100 225 बाई 3 रूट यू। अब हमें चाहिए वैल्यू एग्जैक्ट, तो एक बार लेते कैलकुलेट कर लेते हैं। ये हो गया 15 बाई रूट थ्री यू, या इसको लिख दो 15 को 5 इंटू थ्री, जो रूट थ्री कैंसिल होने के बाद ये हो गया, और 1.732 इंटू फाइव, तो यह आ जाएगा 8.66 के अराउंड। तो इतनी वेलोसिटी हो गई आरएमएस। एवरेज मीन, तो मीन स्पीड जो आ जाएगी वो इसकी आ जाएगी, ऐड कर दें 11 प्लस 10 प्लस 2 डिवाइड बाई 3 कर दें, मीन वही होगा। तो 11 प्लस 2 20, uh, 13 प्लस 10 23 बाई 3, तो एवरेज आ गया यहाँ पे 7 21 2.66 यू के बराबर। तो डिफरेंस कितना दिख रहा है, यू के बराबर है, आरएमएस वैल्यू ज्यादा है तो RMS speed exceed the mean speed by about U, ये हो जाएगा। दूसरे में आरएमएस स्पीड कम बोल रखी है, गलत है। थर्ड में आरएमएस स्पीड इक्वल बोल रखी है, गलत है। फोर्थ में बोल रखा है टू you से ज्यादा है, वो गलत है। तो फर्स्ट ऑप्शन सही हो गया। थर्टी सिक्स, 36 में यूनिट मास वाटर का बॉयल किया हुआ है और 100 डिग्री सेल्सियस पे स्टीम में कन्वर्ट हो रहा है। क्यू अमाउंट ऑफ हीट दे रहे हैं इसको, और डेंसिटीज जो है वो 100 डिग्री सेल्सियस पे वाटर की तो है रो वन, स्टीम की रो टू। एक्सपेंड हुआ तो इसकी वजह से डेंसिटी कुछ चेंज हो गई, डिक्रीज हो गई। एटमॉस्फेरिक प्रेशर पी नॉट है तो इंक्रीज इन इंटरनल एनर्जी कितना बोलेंगे? तो देखो जो हीट सप्लाई की गई है क्यू, वो गई कहाँ कहाँ, इंटरनल एनर्जी में चेंज प्लस वर्क डन। अब वाटर जो था पहले तो क्या था, कम वॉल्यूम के अंदर था, वो एक्सपेंड हुआ एक्सटर्नल प्रेशर के अगेंस्ट। तो वर्क के लिए हम बोल सकते हैं कि एक्सटर्नल प्रेशर के अगेंस्ट उसने एक्सपेंशन किया, तो गैस का जो प्रेशर है लगभग पी नॉट के बराबर ही बोलते हैं स्टीम का, और पी नॉट पे उसका वॉल्यूम एक्सपेंड हुआ तो volume final minus volume initial.
W इधर ले जाएंगे, डेल्टा यू पूछा हुआ था तो माइनस क्यू, ये डेल्टा यू की वैल्यू आ जाएगी। अब वॉल्यूम क्या लिख सकते हैं, वॉल्यूम फाइनल जिसको टू से रिप्रेजेंट किया हुआ है स्टीम को, तो टू लिख देता हूं, वॉल्यूम वन लिख देता हूं। तो डेल्टा यू की वैल्यू हो गई Q minus P naught volume final mass upon density, mass है यूनिट, तो one by density one by rho two minus one by rho one, ये हो जाएगा डेल्टा यू। तो यहां से देख लें कौन सा ऑप्शन मैच हो रहा है। अगर हम देखें थर्ड ऑप्शन, थर्ड ऑप्शन में प्लस है, देखिए सेकंड ऑप्शन, सेकंड ऑप्शन में यहां पे प्लस है लेकिन ये फिर इन्वर्टेड है, ये हो जाएगा। फोर्थ में प्लस है वो गलत हो जाएगा। तो सेकंड ऑप्शन जो है वो करेक्ट है थर्टी सिक्स में। थर्टी सिक्स के बाद क्वेश्चन नंबर थर्टी सेवन, थर्टी सेवन में एक आइडियल गैस जो है वो P square V equals to constant इस तरह से फॉलो कर रहा है, और जो इसका इनिशियल टेम्परेचर है वो T है, वॉल्यूम V है, एक्सपेंड कर दिया डबल वॉल्यूम तक, तो टेम्परेचर कितना हो जाएगा? तो देखें उसी से लिख देते हैं। प्रेशर और वॉल्यूम में रिलेशन था, हमें वॉल्यूम और टेम्परेचर में पूछा है तो प्रेशर को लिख दिया N R T by V square V equals to constant, सही है। तो इससे क्या दिख रहा है, टेम्परेचर का स्क्वायर जो है, बाकी तो constant, volume square divide by volume एक भी रह जाएगा, by V equals to constant, तो कांस्टेंट टाइम्स we बोल दो। तो वॉल्यूम टेम्परेचर के स्क्वायर के प्रोपोर्शनल है, तो टेम्परेचर पूछा हुआ है, रूट ले लो, ऐसे कर लो, ये कर लिया। तो पहले का टेम्परेचर टी, बाद का टेम्परेचर कुछ टी डैश इक्वल्स टू पहले का वॉल्यूम we, बाद का वॉल्यूम टू we, तो इसलिए टी डैश की वैल्यू आ गई रूट टू टी के बराबर, मीन्स टेम्परेचर जो है वो रूट टू टाइम्स हो जाएगा। थर्टी सेवन हो गया। तो क्वेश्चन नंबर थर्टी एट, इसमें एक आइडियल गैस को एक साइक्लिक प्रोसेस से फोर स्टेप में कंप्लीट किया है, जिसमें Q की दे रखी हीट की वैल्यू गिवन है Q1, Q2, Q3 और Q4, और करस्पॉन्डिंग वर्क्स गिवन है W1, W2, W3 और W4। W4 की वैल्यू पूछी हुई है। तो किसी साइक्लिक प्रोसेस में डेल्टा U की वैल्यू जीरो, तो हम बोल सकते हैं कि Q equals to W, first law से। तो जितना टोटल सम हीट का आना चाहिए उतना ही टोटल वर्क का आना चाहिए। या ये लिख दे कि टोटल Q जो आ रहा है उसमें minus W one, minus W two, minus W three करोगे तो ये वैल्यू डब्ल्यू फोर के बराबर होगी। इधर टोटल Q था उसको इधर ले गए, तो टोटल हीट की वैल्यू हो गई five nine six zero minus five five eight five और minus two nine eight zero plus three six four five माइनस डब्ल्यू वन, और डब्ल्यू वन की वैल्यू है 2200, और माइनस डब्ल्यू टू जो माइनस पहले से था तो प्लस 825, डब्ल्यू थ्री माइनस तो ये भी प्लस हो गया 1100। तो ये टोटल वैल्यू डब्ल्यू फोर की आ जाएगी, और डब्ल्यू फोर की वैल्यू यहाँ से ये वैल्यू निकल के आती है अपनी 765 जूल के बराबर। ठीक है, नेक्स्ट 38 के बाद नेक्स्ट क्वेश्चन 39। 39 में जो अमाउंट ऑफ हीट है वो रिक्वायर्ड है डायटोमिक का 1 डिग्री सेल्सियस राइज करने के लिए कांस्टेंट प्रेशर पे क्यूपी और कांस्टेंट वॉल्यूम पे क्यूवी। तो इंटरनल एनर्जी में जो गैस है दोनों केसेस में वो कितनी होगी? पहले में कांस्टेंट प्रेशर पे जो हीट दी गई है वो है N C P delta T, जबकि इंटरनल एनर्जी में जो एनर्जी गई है डेल्टा यू वो है N C V delta T. तो इनका रेशियो क्या हो गया? Delta U by Q P equals to C V, gas diatomic है five by two R, C V C P seven by two R. तो यहां से डेल्टा यू की वैल्यू आ गई five by seven times Q P, और ये वैल्यू आ जाएगी पॉइंट सेवन वन और आएगा, तो लगभग ये वैल्यू आ जाएगी इसमें। और सेकंड में जब कांस्टेंट वॉल्यूम है तो क्यू वी की value N C V delta T होता है, सेम वैल्यू डेल्टा यू की इंटरनल एनर्जी। तो सेकंड में पूरा पूरा इंटरनल एनर्जी है, फर्स्ट में 0.71 टाइम्स इंटरनल एनर्जी। 39 के बाद क्वेश्चन नंबर 40। 40 में बॉइलिंग वाटर जो है वो स्टीम में चेंज हो रहा है, तो इसमें स्पेसिफिक हीट कितना होगा? तो स्पेसिफिक हीट हम कैसे डिफाइन कर रहे हैं? Q equals to M S delta T, या बोल सकते हैं Q by M delta T, वो स्पेसिफिक हीट होगा। लेकिन जब बॉयल कर रहे हैं तो बॉयल करते टाइम पर टेम्परेचर कांस्टेंट, तो डेल्टा टी की वैल्यू जीरो, हीट देते जाओ टेम्परेचर चेंज ही नहीं हो रहा, तो स्पेसिफिक हीट की वैल्यू आ जाएगी इनफाइनाइट। इसमें 41 तीन लिक्विड है M1 M2 M3, और इनको मिक्स किया, इनकी specific heat S1 S2 S3, temperature था T1 theta 1 theta 2 theta 3, तो मिक्सचर का टेम्परेचर क्या होगा? तो ये वो बोल सकते हैं कि जो भी एनर्जी थी M1 S1 delta theta 1, पहले के टेम्परेचर में राइज करने में कुछ एनर्जी लगी, दूसरे के टेम्परेचर राइज करने में कुछ एनर्जी लगी, तीसरे के टेम्परेचर राइज करने में कुछ एनर्जी लगी। अब हो सकता है किसी का टेम्परेचर फॉल हुआ हो, लेकिन हमने तो राइज कंसीडर कर लिया, लेकिन टोटल बाहर से हीट एक्सचेंज जीरो है, ये रिलेशन आया। तो इसको यूज करते हुए मैं लिख सकता हूं M1 S1 delta theta को लिखूंगा theta final minus theta initial, तो थीटा फाइनल वाला जो टर्म होगा वो थीटा, ऐसे ही इसमें जो प्लस वाला टर्म हो गया वो थीटा, इसमें प्लस वाला टर्म जो आया वो थीटा, और ये किसके बराबर, ये जो माइनस वाला टर्म है इसको इधर ले लिया, M one S one theta one, M two S two theta two, M three S three theta three. तो थीटा की वैल्यू क्या आ जाएगी, इनको डिवाइड कर दिया, divide by M one S one plus M two S two plus M three S three. तो ये फाइनल टेम्परेचर होगा मिक्सचर का। तो ये वैल्यू सेकंड ऑप्शन जो है उसके अकॉर्डिंग अपनी आ जाएगी। फोर्टी टू, 42 के अंदर एक स्टेशनरी ऑब्जेक्ट जो है 4 डिग्री सेल्सियस पे, उसका वेट 0.3.5, 2000 मीटर हाइट से गिराया माउंटेन पे 0 डिग्री सेल्सियस पे, और हिट करते टाइम पर उसका टेम्परेचर 0 डिग्री आ गया गिरते टाइम पर। तो 4 डिग्री का कोई यूज नहीं है, गिरते गिरते 0 डिग्री है, और टकराते ही इमीडिएटली रेस्ट में आ गया, तो कितना आइस जो है वो मेल्ट कर देगा ये पूछा हुआ है। तो बीच में टेम्परेचर डिक्रीज हो गया, लेकिन वो टेम्परेचर डिक्रीज हुआ है वो कोई खुद की हीट एब्जॉर्ब नहीं करा, वो तो हीट रिलीज करेगा अगर टेम्परेचर डिक्रीज हो रहा है तो। तो हम यही बोलेंगे कि जो भी पोटेंशियल एनर्जी थी हाइट पे वो नीचे आते आते काइनेटिक एनर्जी में कन्वर्ट हुई, टकराते ही वो हीट में कन्वर्ट हो गई और उससे उसने कुछ आइस मेल्ट करवा दी फ्यूजन। तो M 3.5 kg, जी की वैल्यू 10, हाइट 2000। ये हम ऐसा ही यूनिट में ले रहे हैं, जूल में एनर्जी आएगी, मास जो मेल्ट होगा वो, लेटेंट हीट 3.5 ये भी जूल में ही दे रखी है, जूल पर केजी में। तो यहाँ से 4 0 तो ये कैंसिल हो गए, एक रह गया 10, 3.5 से 3.5 कैंसिल हो गया, तो मास की वैल्यू आ गई टू बाई टेन मतलब पॉइंट टू के जी। तो पॉइंट टू के जी या 200 ग्राम आइस यहाँ पे मेल्ट हो जाएगी। 42 के बाद 43, वेपर कंडेंस हो रही है लिक्विड में, तो वेपर कंडेंस हो रही होगी, वाटर टू वेपर बनने में तो हीट रिक्वायर्ड होती है, और अगर वेपर से वाटर बन रहा है तो उस वाली कंडीशन में हीट रिलीज हो रहा होगा, तो इसमें हीट रिलीज होगा और टेम्परेचर कांस्टेंट होता है फेज चेंज के टाइम पर। क्वेश्चन नंबर 44, 44 के अंदर 1 केजी जो आइस है वो माइनस टेन डिग्री सेल्सियस पे मिक्स की हुई है 4.4 केजी वाटर से, जो 30 डिग्री सेल्सियस पे। तो फाइनल टेम्परेचर मिक्सचर का क्या होगा वो देखना है। तो देखें एक बार ऑप्शन के हिसाब से जो हमें दिख रहा है वो सारे में ये दिख रहा है कि 0 डिग्री से ज़्यादा है, तो हम ये बोल सकते हैं कि आइस पूरी मेल्ट हो जाएगी, वाटर तक कन्वर्ट हो जाएगी और फाइनल कुछ टेम्परेचर आ जाएगा। तो मैं कुछ इस तरह से कर रहा हूं कि आइस को हीट रिक्वायर्ड था पहले तो टेम्परेचर 10 से 0 लाने में एम, एस आइस के corresponding delta T plus ice कुछ मेल्ट हुई, वैल्यू ही लिख लेते हैं। एम स्पेसिफिक हीट दे रखी है 2100 जूल पर केजी पर केल्विन। इसको अगर कैलोरी में लिखोगे तो हाफ लिख सकते हैं, क्योंकि आगे हम 1 लिखेंगे, इसको 80 लिखेंगे लेटेंट हीट को, तो इसलिए हाफ लिख रहा हूँ। M S delta T. Temperature में चेंज हुआ 10 का, मैं 10 से 0 लगा रहा हूँ अभी, फिर 0 पे इसको मेल्ट करवाएंगे, तो मेल्ट करवाने में जो एनर्जी चाहिए वो हो गई M L, M one K G लिख रहा हूँ, लेटेंट हीट कैलोरी में लिख रहा हूँ, वैसे तो मुझे ग्राम में लिखना चाहिए लेकिन सारी यूनिट केजी में है, वो अपने आप कैंसिल हो जाएगा, चाहो तो ग्राम में लिख लो इसको। इतनी हीट मेल्ट हो गया, अब यहां से कुछ टेम्परेचर टी तक पहुंचा दिया इसको, तो एम, अब वाटर है ना अब तो, तो specific heat 1, delta T, T minus zero, T तक पहुंच गया। अब ये हीट मिली कहां से, वाटर से मिल रही है, 4.4 केजी वाटर से, तो एम, अब देखो यहां पे ग्राम लिखते तो ग्राम में सारी यूनिट आती है, वो अपने आप कैंसिल हो जाती है, तो किलोग्राम में चल रहा है। M S specific heat, specific heat हो गई 1, डेल्टा टी 30 से टी हो गया तो फाइनल 30 माइनस टी लिख रहे हैं क्योंकि हम बोल रहे हैं एनर्जी दे रहा है, इसलिए 30 माइनस टी लिख दिया। अब यहां से ये वैल्यू आ गई 5, ये हो गया 85 plus T equals to 4.4 से 12 1 और 132, ये वैल्यू आ जाएगी, और माइनस फोर पॉइंट फोर टी, तो इससे वैल्यू आ गई 5.4 T equals to 132 minus 85, तो टी की वैल्यू आ गई, डिफरेंस लिया 5 7 4 डिवाइड बाय 5.4, कैलकुलेट करते हैं तो 4 से कैंसिल करते जाओ, 2 3 पॉइंट फाइव ट्वेंटी सेवन, 3 से और कैंसिल कर दो, 9 7 और 25 8.3, इस तरह 78.3। अब पॉइंट नाइन से डिवाइड कर रहे हैं, सॉरी यहाँ पे 7.83 डिवाइड बाय 9, तो 9 8 72 और आ गया 63, तो लगभग 8.7 डिग्री सेल्सियस ये इसका फाइनल टेम्परेचर हो जाएगा। 44 के बाद नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 45।
45 के अंदर वेपर जब कंडेंस हो रही है लिक्विड में, सॉरी 45, 45 में स्टीम 100 डिग्री सेल्सियस पे स्लोली ऐड कर रहे हैं वन फोर्टीन हंड्रेड ग्राम वाटर में जो 16 डिग्री पर है, जब तक कि इसका टेम्परेचर 80 डिग्री सेल्सियस नहीं पहुंच जाए, तो कितना स्टीम का मास, कितना स्टीम रिक्वायर्ड है वो लिखना है मास। तो देखें वाटर को जो भी हीट मिली है, वाटर का मास था 1400, स्पेसिफिक हीट 1, टेम्परेचर राइज हो गया 16 से 80, तो 80 माइनस 16, इतनी हीट वाटर को रिक्वायर्ड है और मिलेगी कहां से, स्टीम से। एम ग्राम स्टीम मान लेते हैं। तो पहले तो वो कंडेंस हुई 100 डिग्री सेल्सियस पे ही, तो कंडेंस हो रही है तो 540 एम एल इतनी एनर्जी देगा, लेकिन वाटर के अंदर मिक्स हो गया तो उसका भी टेम्परेचर फाइनली आएगा तो 80, तो पहले 100 डिग्री स्टीम से 100 डिग्री वाटर में जाएगा, फिर 100 डिग्री वाटर से 80 डिग्री सेल्सियस स्टीम में आएगा, तो इतनी हीट देगा यहाँ तक का। तो वाटर में कन्वर्ट होने के बाद जो हीट दी है वो हो गई M S one, delta T temperature rise हुआ, डिक्रीज हुआ है 100 से 80, 20 का, तो ये हीट दे रहा होगा उसको। तो ये आ गया 560 एम इक्वल्स टू, ये है 1400 इंटू डिफरेंस आ जाएगा 464, तो ये हो गया 7 0 8, ये आ गया। 7 से कैंसिल हो जाएगा 10, 200, 0 भी कैंसिल हो जाएगा, तो यहां से m की वैल्यू आ गई 160 ग्राम के बराबर। तो 160 ग्राम ये इतना स्टीम जो है वो कंडेंस हो जाएगा। तो इसी के साथ अपना पेपर डिस्कशन खत्म होता है। आगे वाले, आने वाले जो माइनर पेपर्स है उनके लिए best of luck. Thank you.